इस वीडियो के माध्यम से अगले दो मिनट में मैं आपको यह बताने जा रहा हूँ कि पार्लियामेंट में Question Hour और Zero Hour कब होता है और कितना प्रश्न पूछा जा सकता है और उसका महत्व क्या है। सबसे पहले मैं बता दूँ कि Question Hour और Zero Hour का टाइमिंग लोकसभा में अलग है, राज्यसभा में अलग है। लोकसभा में Question Hour 11 बजे सुबह से 12 बजे तक होता है, वहीं राज्यसभा में Question Hour 12 बजे से लेकर 1 बजे तक होता है। जहाँ तक Zero Hour का बात है, शून्यकाल कहते हैं। नॉर्मली 12 बजे से जो कार्य शुरू होता है हाउस में उसको Zero Hour कहा जाता है, लेकिन लोकसभा में Zero Hour 12 बजे से 1 बजे तक, वहीं राज्यसभा में Zero Hour 11 बजे से लेकर 12 बजे तक होता है, यानी टाइमिंग अलग है। जब लोकसभा में 11 बजे से Question Hour शुरू होता है, उसी समय राज्यसभा में एक तरह से शुरू हो जाता है Zero Hour. तो जब लोकसभा में Question Hour है, उस समय राज्यसभा में Zero Hour है। जब 12 बजे से लोकसभा में Zero Hour होता है, उसी समय राज्यसभा में शुरू हो जाता है Question Hour. तो ये इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है समझना, है ना। अब, अब स्थिति है कि क्वेश्चन कितने तरह का हो सकता है, तो समझिए बात को, लिखा हुआ है उसको पढ़ लीजिएगा आराम से। पहले जो मैं बोल रहा हूँ वो ज्यादा फैक्ट है जि-, जितना कि इस स्लाइड में लिखा हुआ है। क्वेश्चन नॉर्मली दो तरह का होगा, एक को बोलते हैं तारांकित प्रश्न, स्टार्ड क्वेश्चन, और दूसरा होता है अतारांकित प्रश्न यानी अनस्टार्ड क्वेश्चन। तारांकित प्रश्न का मतलब है कि इसका उत्तर जो है ओरल दिया जाता है मौखिक रूप से, और अतारांकित प्रश्न का मतलब है कि इसका उत्तर लिखित यानी रिटन में दिया जाएगा। नाउ जो तारांकित प्रश्न है, स्टार्ड क्वेश्चन, जिसे ग्रीन फोल्डर में रखा जाता है, वो तारांकित प्रश्न लोकसभा में अधिकतम 20, 20 और राज्यसभा में अधिकतम 15, 15 पूछा जाता है। तारांकित प्रश्न लोकसभा में अधिकतम 20 और राज्यसभा में अधिकतम 15 पूछा जाता है पर डे। और लोकसभा में जो एक क्वेश्चन पूछा गया उसके बाद मैक्सिमम दो फॉलो अप क्वेश्चन हो सकता है। जैसे आपने एक क्वेश्चन किया और उस पर डाउट है तो दो मैक्सिमम फॉलो अप क्वेश्चन हो सकता है।
अब अतारांकित प्रश्न की बात करें, और ये Question Hour की मैं बात कर रहा हूं, जो अनस्टार्ड क्वेश्चन है वो लोकसभा में मैक्सिमम पर डे 230 है, 230, और राज्यसभा में मैक्सिमम 160 है, 160 पर डे। और अनस्टार्ड क्वेश्चन का जो उत्तर है वो रिटर्न में दिया जाता है, इसलिए इसका फॉलोअप क्वेश्चन नहीं हो सकता है। जवाब कौन देता है? तो जो संबंधित मंत्री हैं वही जवाब देते हैं, जो संबंधित मंत्री हैं वही जवाब देते हैं। अब जो ये लिखा हुआ है स्लाइड में, first hour of every parliamentary sitting, ये सही है, लेकिन ये सही केवल लोकसभा के मामले में है। 11 से 12 बजे का जो समय होता है लोकसभा में वो Question Hour है, लेकिन राज्यसभा में पहला जो घंटा है 11 से 12 बजे का वो Zero Hour है। तो स्टेटमेंट लोकसभा के बारे में सही है, राज्यसभा का जो Question Hour होगा वो 12 बजे से होता है, 11 बजे से तो उसका जीरो, Zero Hour शुरू हो जाता है। दूसरी बात, मेंबर क्वेश्चन करते हैं, मंत्री उत्तर देते हैं, और ये जो दिया हुआ है ये भी सही है। स्टार्ड ग्रीन में होता है, अनस्टार्ड व्हाइट में, और शॉर्ट नोटिस लाइट पिंक में होता है। इसके अलावा आप समझें एक शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन भी होता है। शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन यानी अल्प अवधि का प्रश्न। ये स्टार्ड हो गया, एक अनस्टार्ड हो गया और एक शॉर्ट नोटिस हो गया जिसे लाइट पिंक कहते हैं। ये अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंट यानी महत्वपूर्ण लोक विषय पर मेंबर उठा सकता है, लेकिन यह बहुत रेयर होता है, बहुत कम होता है और इसका उत्तर मौखिक दिया जाता है। अब बात करें Zero Hour का, तो लोकसभा में Zero Hour कब शुरू होता है? 12 बजे से, और राज्यसभा में Zero Hour 11 बजे से शुरू होता है, जैसा कि मैंने कहा। और Zero Hour रूल्स के प्रोसीजर में मेंशन नहीं है, एक तरह से इनफॉर्मल सिस्टम चला आ रहा है जहां पर बिना प्रायर नोटिस का पूर्व सूचना दिए जनहित के मुद्दे उठाए जाते हैं। और ये एक इनोवेशन है जो कि उन्नीस सौ बासठ से चला आ रहा है। The zero hour is not defined in anywhere, neither in constitution nor in the rules of the parliament, but it still exist. और मैंने बताया उन्नीस सौ बासठ से ये परिपाटी है। इस वीडियो में जो फैक्ट मैं बोला हूं कॉपी में उसको लिखा जा सकता है, क्योंकि ये चीज आपको लक्ष्मीकांत में भी नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ कंपटीशन में हमेशा पूछा जा सकता है। तो इसलिए ध्यान से वीडियो सुनिए और एक एक पॉइंट को नोट कर लीजिए। डाउट है इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं, आपके प्रश्नों का स्वागत रहेगा। और कैसा लगा वीडियो मैं जानना चाहूंगा आपका कमेंट। और इस चैनल को अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकॉन दबाकर इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए और दोस्तों के बीच में भी शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.